बहुत पॉपुलर सालों से पुरानी गाड़ी जो है एसयूवी थार, इसका जो है 29 मार्च को एनएफटी जो है लॉन्च होने वाला है। और देखिए काफ़ी विजनरी ऑर्गेनाइजेशन ये कह रहा है कि इससे जितनी भी कमाई होगी, इससे जो अनप्रिविलेज्ड एजुकेशनल के ऊपर जो खर्चा है वो किया जाएगा। और देखिए टेक महिंद्रा के साथ मिलकर जो है ब्लॉकचेन के माध्यम से जो है ये एनएफटी लॉन्च किया जाएगा। लेकिन अभी भी क्योंकि बहुत ही शुरुआती फेज में भारत में इतना आया नहीं है, तो लोगों के मन में बहुत सारे डाउट्स हैं, सवाल हैं कि एक्चुअली एनएफटी होता क्या है। दरअसल अगर आप देखें तो ब्लॉकचेन के माध्यम से जो डिजिटल असेट्स हैं आप इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप जो है एक नामी जानी पेंटर हैं और आपको अपनी जो पेंटिंग्स हैं वो आपको एग्जीबिशन में बेचनी है, तो आप उसके बजाय जो है डिजिटली जो है इसे एनएफटी में कन्वर्ट करके फिर इसके जो राइट्स हैं वो आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और क्योंकि सर ये जो है डिजिटली स्टोर होता है, ब्लॉकचेन के माध्यम से होता है, साथ में जो है इसमें लेजर भी होती है कि आपने किससे खरीदा, उसने किससे खरीदा, पूरा ट्रांजैक्शनल डेटा होता है। तो इसमें जो फोर्जरी है, डुप्लीकेशन है, इसकी बिल्कुल भी संभावना नहीं होती जो कि दूसरी चीज़ों में होती है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो इसका एक बड़ा बेनिफिट देखने को मिलता है एनएफटी का। अब एनएफटी देखिए सर कोई भी इशू करता है, देखिए हम जैसे कि देखा तो थोड़े दिन पहले सलमान खान की तरफ से आया था, एमजी भी देखिए कुछ एनएफटीज लेके आया है।